नमस्कार, स्वागत है आपका Acharya Vani में। मैं आचार्य डॉ. विक्रमादित्य आपके साथ हूं। ज्योतिष विज्ञान एक प्रत्यक्ष विज्ञान है और ग्रह गणना को हमने आज नहीं समझा, अनादिकाल से ही समझ लिया था और उसका प्रमाण हमारे पंचांग है, हमारी ग्रहों की गणना है। जिस गणित के द्वारा हम आज भी गणित गणना करते हैं वो आपके सामने प्रत्यक्ष विज्ञान है। पाश्चात्य विज्ञान ने तो अब जाकर सौ सालों में उन गणनाओं को समझने का प्रयास किया, सैटेलाइट को छोड़ा, करोड़ अरबों रुपए खर्च किए। हमारी संस्कृति सोचिए कितनी उत्कृष्ट थी कि अनादिकाल से हम उन गणनाओं को समझते थे। तो आज हम आपके समक्ष उपस्थित हैं इन वीडियो के माध्यम से कन्या राशि वालों के लिए कैसा रहेगा एक तारीख से लेकर दस तारीख का समय। तो कन्या राशि वालों, ग्रह गणना के अनुसार से ये आने वाले जो दस दिन हैं कुछ अच्छे भी हैं, बहुत मैं कहूँगा मेजर अच्छे हैं, कुछ सावधानी बरतते हुए काम करेंगे तो आपके लिए बहुत लाभ हो सकता है। तो कुछ दिन तो बहुत अच्छे, बहुत ही अच्छे हैं, कुछ दिन सावधानी भरे हैं, इस बात को आपको समझ लेना चाहिए। आज करीब करीब एक तारीख को यदि हम बात करें तो एक तारीख को दो बजे के आसपास चंद्रमा जो है वो परिवर्तन कर लेंगे। आप विशेष तौर पर आपके लिए बड़े उन्नति के योग बना देंगे। उससे पहले भी भाग्य को पूरी तैयार करने के बैठे हुए हैं, बिल्कुल भाग्य के सपोर्ट करने को योग बैठा हुआ है, यानी सब चीजें ट्विन, सब चीज अच्छे से बढ़िया फ्रीक्वेंसी मैच कर रखी है, केवल आपको अपने आप को ठीक करने का प्रयास करना चाहिए। दुविधा ना हो मन में, इस बात का ध्यान रखिएगा। दुविधा में दोनों गए माया मिली न राम। आपके साथ सबसे बड़ी विचित्र विडंबना है, दुविधा में रहते हैं, करें ना करें, संकोच बहुत ज्यादा कर रहे हैं। कन्या राशि वैसे ही बड़ी सरल राशि मानी जाती है और तो आप कोशिश ये करें दुविधा से अपने आप को बचाने का प्रयास कीजिए, ये आपके लिए सबसे उपयोगी बात है। तो आज जो एक तारीख को एकादशी का भगवान सुंदर योग है और आपके भाग्य में चल रहे हैं, विशेष तौर पर जो चंद्रमा जो है वो आपके भाग्य स्थान में चल रहे हैं और भाग्य में चंद्रमा जो है दो बजे तक रहने वाले हैं। तो ऐसे में भगवान विष्णु की उपासना कर कर आप और अपने जीवन में कल्याण का योग बना सकते हैं। देखिए, भगवान विष्णु विशेष तौर पर यज्ञो वै विष्णु कहा गया है कि संसार जो है विशेष तौर पर भगवान विष्णु की उपासना करके एक बड़ा ही कल्याण की कथाएं सुनते हैं आप, तो जीवन में कल्याण का योग अद्भुत प्रकार से बन जाता है। तो एकादशी का दिन बड़ा सुंदर दिन माना जाता है भारतीय संस्कृति में। तो ऐसे में आप विशेष तौर पर कोशिश ये करें उस दिन एक तारीख के दिन भगवान विष्णु का पंचोपचार पूजन करें, उनका विशेष तौर पर पंचामृत के द्वारा अभिषेक करें, पंचामृत ग्रहण करें, शालिग्राम जी का पूजन कर लें, तुलसी दल उन्हें अर्पित कर दें। तो ये कुछ खास उपाय हैं जिनको कर कर आप बहुत बढ़िया तरीके से कल्याणकारी योग बना सकते हैं। और बुधवार का सुंदर दिन है, भगवान विष्णु की उपासना करने का उससे सुंदर दिन क्या हो सकता है। भगवान कृष्ण की, भगवान विष्णु की, भगवान राम की, किसी भी स्वरूप की शालिग्राम जी की पूजा करके आप जीवन में कल्याणकारी योग बनाएं तो ऐसा दिन आरंभ करेंगे तो बहुत शुभ रहेगा। आने वाले दस दिनों में अपने जो जो कार्य है उनको और बढ़िया तरह से साध लेंगे। तो दो बजे तक का समय रहेगा, चंद्रमा जो है वो आपके भाग्य से निकलकर आपके विशेष तौर पे कर्म भाव में आ जाएंगे।
और जो रहेंगे कर्म भाव में, सफलता के भाव में विशेष तौर पर कब तक? जी हाँ, ग्रह की गणना दिखाती है कि वो वहां पर रहेंगे विशेष तौर पर आपके लिए बड़े सुंदर तरीके से आपके ग्रह योग जो बनते दिखाई दे रहे हैं वो आपके लिए वहां रहेंगे। विशेष तौर पर ग्रहों की गणना को देखते हुए आ, करीब करीब हम ज्योतिष को समझें तो वहां रहेंगे वो तीन तारीख तक, तीन तारीख की रात तक। तो मिथुन राशि वालों के लिए विशेष तौर पर बड़ा अच्छा, जो आप समझे कन्या राशि वालों के लिए मिथुन का चंद्रमा भी अच्छा रहेगा। केवल एक ही समस्या उत्पन्न करता है, दुविधा, हाँ ना हाँ ना की स्थिति उत्पन्न कर सकता है, लेकिन उससे हमको आपको पहले ही बचने का प्रयास करना, तटस्थ होकर भाव काम करें। देखिए चंद्रमा की स्थिति बड़ी अच्छी है दोनों भावों में, तो क्यों आपके मन में जो पहला भाव आ रहा है वो बड़ा अच्छा रहेगा। अपने इंट्यूशन को लाभ लेने का आपको प्रयास करना चाहिए, मन में जो विचार आए उस पर अनुसरण करने का प्रयास करें और अच्छे योग्य व्यक्ति की सलाह लेकर आगे बढ़ने का प्रयास करें। सफलता के पूर्ण चांसेस आपके लिए बने हुए हैं, तो ऐसे में आपको आगे बढ़ने का प्रयास करना चाहिए। तो ये हम कहेंगे कि जो मिथुन राशि के जो चंद्रमा रहेंगे वो भी आपके लिए अच्छे ही योग बनाने वाले हैं। उसके बाद कर्क में राशि प्रवेश करेंगे चंद्रमा, जो वो प्रवेश करेंगे विशेष तौर पे तीन तारीख की रात्रि के दिन, तीन तारीख को दो बज के इकतीस मिनट पर, यानी चार और पांच तारीख तक, छह तारीख की दोपहर तक वो वहां रहेंगे। तो ये समय भी आपके लिए लाभ की स्थिति बनाने का योग बना सकता है, लेकिन इसके बाद का समय थोड़ा कष्ट का दिखाई देता है, उससे आपको बचना है। यानी छह तारीख की हम बात करें तो छह तारीख को आ, शाम को करीब तीन बज के दो मिनट पर जो चंद्रमा जब आपके लिए विशेष तौर पर आगे सिंह राशि पर जाएंगे वो समय कष्ट का रहेगा, तो उससे पहले कुछ खास उपाय आपको कर लेने चाहिए। उससे पहले उपाय कब कब कर लेने चाहिए? देखिए एक प्रदोष का योग बनेगा बहुत बढ़िया तरीके। चंद्रमा को ठीक करने के लिए, मन को ठीक करने के लिए भगवान शिव की उपासना बड़ी अच्छी है, तो कोशिश ये करें, प्रदोष का योग बन रहा है तीन तारीख को, तो तीन तारीख के दिन भगवान शिव की उपासना करिए, वो अच्छा रहेगा, बहुत बढ़िया श्रेष्ठ योग है। और उसके बाद पांच तारीख को माघी पूर्णिमा पड़ रही है, तो माघी पूर्णिमा जो रविवार को पड़ने वाली है उस दिन सत्यनारायण व्रत भी है, सत्यनारायण व्रत कर सकते हैं या भगवान विष्णु की उपासना कर सकते हैं, साथ साथ कुछ खिचड़ी इत्यादि का उड़द का दान कर सकते हैं। ये सारे उपाय आपके गर्म गर्म कपड़े का दान कर सकते हैं। ये सारे के सारे उपाय बड़े ही श्रेष्ठ हैं और आपके जीवन में कल्याण के योग बनने वाले हैं। क्योंकि हमने आपको बताया कि चंद्रमा जब परिवर्तन करके सिंह राशि में आएंगे, जो वो आपके लिए योग बनाएंगे छह तारीख को, तो छह से लेकर आठ तारीख तक का समय ये थोड़ा कष्ट दिखाता है, ये नुकसान करा सकता है, जुर्माना करा सकता है, परेशानी कर सकता है, रोग कारक बन सकता है। तो कई प्रकार से सावधानी बरतते हुए इस समय में काम करने का आपको प्रयास करना चाहिए। छः सात आठ तक का समय जो है, आठ तारीख को शाम को करीब करीब चार बज के अड़तालीस मिनट पर जो जो चंद्रमा है वो आपकी कन्या राशि में प्रवेश कर जाएंगे, आपकी लग्न में आ जाएंगे, फिर समय अच्छा हो जाएगा आपके लिए। तो हमने आपको समझाने का प्रयास किया कौन सा समय अच्छा है, कौन सा समय खराब है, कौन से उपाय करके आप लाभ ले सकते हैं। तो खास तौर पर आप ये भी समझ लें कि आपके लिए रंग कौन से अच्छे रहेंगे। हरा रंग आपके लिए उन्नति कारक रहेगा, आपको लाभ देने के योग बना सकता है। तो ऐसे में आप गौ पूजा करें, गाय को पालक खिला दीजिए, ये बड़ा अच्छा उपाय है आपके लिए। चने की आपको बेसिकली मूंग की दाल का दान कर दीजिए, साबुत मूंग को भिगोकर गाय को खिला दीजिए। ये कुछ उपाय हैं, इनको कर कर आप बहुत अच्छे खासे आपके लाभ के योग बन सकते हैं और कष्टों को दूर करने के योग बना सकते हैं। खासतौर पर लकी रंग कौन सा रहेगा, और लकी रंग तो हमने बता ही दिया आपको कौन सा अच्छा है, लकी नंबर कौन सा रहेगा। देखिए लक के लिए आपके लिए जो ग्रह दिखाते हैं विशेष तौर पर रेशमी रंग, नीला रंग, ये आपके लिए बहुत अच्छे हैं। इन दोनों का उपयोग करते हुए काम करने का प्रयास करें। मोर वाला रंग जो है वो भी आपके लिए बहुत अच्छा है, पीकॉक रंग जो बोलते हैं वो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो आप इन सब चीज़ों का उपयोग करने का प्रयास कीजिए, आपके जीवन में कल्याणकारी योग बनेंगे। ये हमारे जो कार्यक्रम है, ये आपका हम आपका अपना कार्यक्रम है, आप इसमें अपने प्रश्नों को भी भेज सकते हैं। और समय समय पर ग्रहों का परिवर्तन क्या कुछ होने के योग दे रहा है वो हम आपको बताते रहते हैं। आप भी अपने प्रश्नों का समाधान करने के लिए हमें आप इस चैनल पर अपने मैसेजेस को भेज सकते हैं और हम प्रयास करेंगे व्हाट्सएप के थ्रू आप जो मैसेज भेजेंगे उनके आप सबको जवाब भी अवश्य देने का हम प्रयास करते हैं। तो कोशिश ये करें आपके जीवन में अपने समय को पहचानते हुए काम करने का प्रयास करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि हम समय समय पर ग्रहों की विभिन्न स्थितियां आपको बताते रहते हैं। उन विभिन्न स्थितियों के अनुसार से ग्रहों के क्या कुछ होने वाले योग हैं वो भी आपको बताते रहते हैं। और इस समय पक्ष के दृष्टिकोण से यदि बात करें तो ग्रह बड़े विचित्र स्थिति में जा रहे हैं, कुछ प्राकृतिक आपदाओं के योग बनते हैं, खासतौर पर उससे भी सावधान बरतने का आपको प्रयास करना चाहिए। ग्रह दिखाते हैं कि भूकंप इत्यादि आने वाले समय में परेशान कर सकते हैं, तो बड़ी सावधानी के साथ, क्योंकि मंगल का योग इस वक्त थोड़ा सा कष्टमय चल रहा है और जो योग दिखा रहा है वो ऐसा बन रहा है कि खासतौर पर अग्नि से होने वाले भय, विस्फोट इत्यादि वो परेशान कर सकते हैं। उनसे सावधान रहते हुए काम करने का आपको सावधानी से काम करने का प्रयास करना चाहिए। धन्यवाद।